अस्सलाम वालेकुम जी। So welcome you to another lesson. इसमें हम लोग अपने ब्रश को कंटिन्यू करेंगे और मैंने एक वेक्टर कहीं से कॉपी किया है और इसको हम ट्रेस करेंगे यूजिंग आवर brush tool. तो अभी तक हमने ब्रश का जो एक सिंपल सा स्ट्रोक है उसको लर्न किया है और कैलीग्राफी ब्रश कैसे क्रिएट किया जाता है। सो कैलीग्राफी ब्रश को यूज़ करते हुए ही हम लोग अपने इस आ, जो हमारे पास एक करेक्टर है इसको ट्रेस करेंगे और यहाँ पे पेन टूल की मदद से अपने इस एनवेलप को क्रिएट करेंगे। ठीक है जी। तो इसके बाद दोनों को क्रिएट करने के बाद shape builder tool, that is very important. जब हम इसको सीख रहे थे तब मे बी आपको इसकी सही इंपॉर्टेंस का अंदाज़ा नहीं होगा क्योंकि तब हमने शेप्स पे काम किया था। तो जब हम इस करेक्टर को डिज़ाइन करेंगे, इसको ट्रेस करेंगे, तो आपको यहाँ पे शेप बिल्डर टूल काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होगा। ठीक है जी। तो स्टार्ट करते हैं। मैं सबसे पहले अपनी इस लेयर को लॉक कर लेता हूँ ताकि मैं इस पर जो भी ड्रॉ करूँ, मैं क्रिएट करूँ, वो मुझे डिस्टर्ब ना करे। इसको हम डिलीट कर लेते हैं, what this path is about. ठीक है जी। तो ये हमारे पास एक लिंक फाइल है, इसको मैं यहाँ से लॉक कर रहा हूँ। इसको हम जूम इन कर लेते हैं and let's start creating this character और इसके बाद इस एनवेलप को क्रिएट करते हैं। ठीक है जी। तो मैं brush tool ले रहा हूँ। इसके बाद मैं यहाँ से ब्रशेज़ में जाता हूँ। तो हम जो अपना एक सिंपल स्ट्रोक है, क्योंकि हमने कुछ लिखना नहीं है इसलिए हमें जो स्ट्रोक है वो बहुत सिंपल चाहिए। So we do not want this kind of a stroke. तो यहाँ से हम कोई भी स्ट्रोक चूज़ कर लेते हैं और अगर आपको लगे कि उसका साइज़ थोड़ा बड़ा छोटा होना चाहिए तो आप उसको अपने कीबोर्ड से उसको रीसाइज़ कर सकते हैं। ठीक है। तो कीबोर्ड से हमारे पास कौन से बटन्स हैं मैं आपको बता देता हूँ। कीबोर्ड से square bracket, right right square bracket से आप लोग अपने ब्रश को, उसका जो साइज़ है उसको इंक्रीज़ कर सकते हैं और लेफ़्ट स्क्वायर ब्रैकेट से इसका साइज़ रिड्यूस कर सकते हैं। ठीक है। तो मैं अपने कीबोर्ड से right square bracket, square bracket या करली ब्रैकेट्स, ये एक ही बटन पे हैं, तो आप इस बटन को प्रेस करें, इसका साइज़ बड़ा हो रहा है ब्रश का। और अगर आपने ब्रश का साइज़ रिड्यूस करना है तो अपने कीबोर्ड से स्क्वायर ब्रैकेट या करली ब्रैकेट्स जो लेफ़्ट साइड पे है उसको प्रेस करें तो इसका साइज़ रिड्यूस होगा। कुछ प्रैक्टिसेस को फॉलो करेंगे। तो मैं लेयर्स में जा रहा हूँ और यहाँ से जाके आ, मैं एक नई लेयर क्रिएट कर लेता हूँ और उसको हम एक नाम देते हैं बॉडी का। ठीक है। तो मैं जितनी भी बॉडी क्रिएट करूँगा उसको मैं रखूँगा बॉडी की लेयर के अंदर और फेस की लेयर हम अलग से बनाएंगे और इस एनवेलप की लेयर हम अलग से क्रिएट करेंगे। ठीक है। तो मैं बॉडी पे क्लिक कर रहा हूँ और इसके बाद हम बॉडी स्टार्ट करते हैं। ठीक है जी।
For example we are starting from here. अब ये देखें स्ट्रोक, अ, इसने समहाउ मेरा बहुत ज़्यादा स्मूथ नहीं किया, तो अगर आपको लगे कि स्ट्रोक आपका बहुत स्मूथ होना चाहिए तो मैं इस पर डबल क्लिक कर रहा हूँ और इसको हम थोड़ा सा मज़ीद स्मूथ कर लेते हैं। सो मैक्सिमम पे कर लेते हैं और देखते हैं कि हमारे पास क्या रिजल्ट्स हैं, ठीक है। और क्योंकि हमने बॉडी कंटिन्यू करनी है, वी रियली वांट कि हम जहाँ पे उसको छोड़ें, जहाँ पे स्ट्रोक अपना ख़त्म करें, उसको वहाँ से कंटिन्यू करें। अ, तो वी रियली वांट कि, अ, ये वाली जो ऑप्शन है तो उसके लिए सेलेक्टेड होनी चाहिए, तो मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ और इसके बाद इसकी जो स्मूथनेस है उसको मैक्सिमम कर लेता हूँ, ठीक है। सो आप क्रिएट करके देखते हैं जी, ठीक है, काफ़ी हद तक स्मूथ हो गया। इसके बाद इसको यहाँ से कंटिन्यू करते हैं, राइट, आगे दोबारा कंटिन्यू करते हैं। अब क्योंकि जो इस ये जो इसका अपर पार्ट है बॉडी का, आ, अब क्योंकि इसकी जो लेग और इसकी जो आर्म है उसके पीछे वो हाइड हुआ हुआ है, तो उसको हम लोग कुछ इमेजिन कर सकते हैं कि वो यहाँ से ऐसा होगा, ठीक है। और ये जो उसका ये वाला पार्ट है ये इस एनवेलप के पीछे हाइड हुआ हुआ है, तो उसको हम इमेजिन कर सकते हैं कि वो कुछ ऐसे होगा, ठीक है। वो आपका थोड़ा सा आगे पीछे हो भी जाए दैट डजेंट मैटर, क्योंकि, uh, that is not going to be displayed. अगर आपने इसको मज़ीद थोड़ा सा स्मूथ करना, आप इसको स्मूथ कर सकते हैं, ठीक है। तो स्मूथ के लिए हम लोग एक और टूल यूज़ कर लेते हैं। ये हमारा जो अपर पार्ट है बॉडी का, ये हमने कंप्लीट कर लिया। तो स्मूथ के लिए यहाँ पे एक शेपर टूल है, इसके अंदर एक स्मूथ टूल है, ठीक है। पेंसिल टूल के साथ मैं स्मूथ टूल पे क्लिक कर रहा हूँ। पहले हम अपनी इस पाथ की सिलेक्शन कर लेते हैं, फिर स्मूथ टूल लेते हैं और सिंपल अपने जो पाथ्स हैं उसको हम थोड़ा सा स्मूथ कर लेते हैं, ठीक है जी। तो brush tool को भी हमने स्मूथ रखा था, उसने काफ़ी हद तक हमारे पाथ को स्मूथ किया, लेकिन अगर आप मज़ीद स्मूथनेस लेके आना चाहते हैं अपने पाथ्स के अंदर कि वो देखने में अच्छा लगे और ऐसा ना लगे कि ये बिल्कुल जो लाइंस हैं वो, आ, बहुत डिस्टर्ब्ड हैं, सो इनको अगर स्मूथ कर लिया जाए तो ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स आपके सामने आएंगे, ठीक है जी। Somehow it's a very accurate path. तो यहाँ पे थोड़ा सा मसला है, आ, आने वाले जो लेसन्स हैं उसके अंदर हम मज़ीद कुछ टूल्स को लर्न करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि मज़ीद इसको कैसे फ़िक्स किया जा सकता है, ठीक है। So at this moment we are living as it is. तो अपने जी नेक्स्ट पार्ट के ऊपर आते हैं, ठीक है। ये हमारा एक जो पार्ट है ये कंप्लीट हो गया। इसको मैंने सेलेक्ट नहीं किया हुआ क्योंकि हम इसको कंटिन्यू नहीं करना चाहते और हमने इस शेप को क्लोज़ किया है। सेकंड शेप को स्टार्ट करते हैं जी। ये जो इसका हाथ है, अब यहाँ से जो इसका हाथ है, अगर उसने इसको बहुत ज़्यादा स्मूथ कर दिया तो हमें उसको फिक्स करना पड़ेगा। वापस आते हैं जी, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ी सी गड़बड़ है, आ, इसको फिक्स करने के लिए you can make use of your smooth tool, या हम दोबारा से इसको ड्रॉ करते हैं और इसकी जो स्मूथनेस है उसको थोड़ा सा कम कर लेते हैं और दोबारा से क्रिएट करते हैं, ठीक है। And let's see what are the results. तो अगर स्मूथनेस में थोड़ी कमी कोताही रह जाएगी तो उसको हम अपने स्मूथ टूल से कवर कर सकते हैं, ठीक है। स्मूथ टूल लिया और मे बी यहाँ पे थोड़ा सा यूज़ कर लेते हैं, यहाँ पे थोड़ा सा यूज़ कर लेते हैं और उसके बाद डायरेक्ट सिलेक्शन टूल लेके मेक श्योर कि आपका पाथ क्लोज्ड है ताकि हम इसको बाद में कलर्स असाइन कर सकें, ठीक है। तो ये डिफरेंट एंगल्स को आप एडजस्ट कर सकते हैं। बिल्कुल ऐसे ही हम लोग जब इस साइड पे आएंगे तो यहाँ से इस एंकर पॉइंट को सेलेक्ट करते हैं अपने डायरेक्ट सिलेक्शन टूल से और इसको थोड़ा सा सेट कर लेते हैं, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे आते हैं, सो इट लुक्स गुड। अगर आपको लगे कि नहीं मुझे बिल्कुल एक्यूरेट वही शेप चाहिए, so you can adjust it. इसका एंगल थोड़ा सा यहाँ से एडजस्ट कर लेते हैं और इस यहाँ पे राउंडनेस का थोड़ा सा इशू आ रहा है, so make it a little round, ठीक है जी। अगर आप मज़ीद इसको राउंड करना चाहते हैं तो आप लोग अपने स्मूथ टूल को यूज़ कर सकते हैं और मज़ीद इसकी राउंडनेस पे काम कर सकते हैं, ठीक है जी। अच्छा, उसके अलावा हम इसके जो नेक्स्ट पार्ट्स हैं उसके ऊपर आते हैं और अब मैं थोड़ा स्पीड से लेके चलूँगा so that you can see कि पूरा जो करेक्टर है वो कैसे ड्रॉ किया गया है। तो जब हम इसको कंप्लीट इसकी जो आउटलाइन है उसको ड्रॉ कर लेंगे उसके बाद हम इसमें कलर्स की तरफ आएंगे, ठीक है जी। सो लेट्स सी कि ये करेक्टर मज़ीद आगे कैसे ड्रॉ किया जाता है।
जी, तो हमारी शेप यहाँ तक कंप्लीट हो गई है। मैं दोबारा लेयर्स को ओपन कर लेता हूँ और यहाँ से हमारी जो एक्चुअल फाइल है उसको हम लोग हाइड कर लेते हैं और दिस इज़ द रिज़ल्ट। इसके बाद जी हम लोग अपने ब्रश टूल को यूज़ करते हैं, सॉरी शेप बिल्डर टूल को, और इस शेप को हम लोग स्पेसिफिक कुछ एरियाज़ असाइन करते हैं। So let's use this tool और सबसे पहले फेस के ऊपर आते हैं। So this is our neck, ठीक है। तो एक काम करते हैं, लेयर्स को यहाँ पे ओपन कर लेते हैं और देखते जाते हैं जी। So this is the face, ठीक है। तो मैंने उसको क्या बताया कि दो स्पेसिफिक रीजन्स को आपस में ज्वाइन कर दें। तो यहाँ पे क्योंकि फेस ये जो हमने बाल बनाए थे इसकी बैक साइड पे है या इसकी फ्रंट साइड पे है, लेकिन जो इसका पाथ है ये हमें बता रहा है कि there are two, three and four shapes. तो हम चाहते हैं कि ये चारों आपस में मिल के एक शेप बना दें, ठीक है जी। और वी नीड नेक, और यहाँ पे जो बॉडी का पार्ट है हमें ये एक ही शेप में चाहिए, तो मैंने इन दोनों को ज्वाइन कर दिया, ठीक है जी। तो हमारा ये जो फेस है वो कंप्लीट हो गया। इसके बाद हम बॉडी की तरफ आते हैं। तो यहाँ पे आप देखें आपका जो हाथ है, यहाँ पे मल्टीपल जो पाथ्स हैं वो गुजर रहे हैं। So we need this paths, और इसके अलावा हमें ये भी इसके अंदर इंक्लूड करना है, ठीक है जी। और अच्छा आगे देखते हैं। सो यहाँ पे जो इसकी फर्स्ट लेग है, आ, इसकी फर्स्ट लेग के अंदर we need these two shapes, right. यहाँ पे इन दोनों पार्ट्स, इस पार्ट्स को देखते हैं कि हमने इसको डिलीट करना है या हमने इसको इसका पार्ट बनाना है। आई गेस ये इसका पार्ट ही बनेगा, ठीक है। उसके बाद जो सेकंड लेग है, फर्स्ट लेग ये वाला पार्ट हमने इसमें शामिल करना है, तो लेट्स मूव फ्रॉम हेयर, ठीक है, ये भी इसमें शामिल हो गया। तो जो पीछे स्टूल है उसको भी हमने इसमें शामिल करना है, इसको भी इसमें शामिल करना है, और ये हमारी बन गई सेकंड लेग, ठीक है जी। उसके बाद हम यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे कुछ पार्ट्स हमें नज़र आ रहे हैं, इसको हमने इंक्लूड करना है, इसको हम लोग अलग से एक शेप बना लेते हैं, राइट।
इसके बाद हम लोग स्टूल की तरफ आते हैं। So we need this as a separate shape, और इसके अलावा ये हमें अलग से चाहिए और ये हमें अलग से चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर जो ये वाली शेप है, लेट्स डिलीट दिस शेप, ठीक है। तो हमें जब डिलीट करना है तो ऑल्ट प्रेस करें और यहाँ से इस शेप को माइनस कर दें, उस पाथ को डिलीट कर दें, ठीक है। मुझे लगता है अगर हम इसको इंक्लूड कर लें तो it would be better, right. उसके बाद यहाँ पे हम ऊपर आते हैं तो ये हमें अलग से चाहिए, ये भी इसमें शामिल है। सॉरी, ये सर्कल का पार्ट है, ये सारा सर्कल का पार्ट बनेगा। आ, इसके अलावा ये जो हमारे पास इसके अंदर पेपर है ब्लैक, ये उसका पार्ट बनेगा और ये अलग से शेप बनेगी, और ये वाली जो शेप है इसको हम डिलीट कर देंगे, ठीक है, और ये इसका पार्ट बनेगा, राइट। और यहाँ पे इसका हाथ जो है वो इस पेपर के आगे है, सो वी वांट के ये कुछ पार्ट इसके अंदर शामिल हो जाए और यहाँ पे हमें इसके अंदर इसको इंक्लूड करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये वाला हमें नहीं चाहिए तो इसको हम यहाँ से डिलीट कर लेते हैं। ये वाला एरिया भी नहीं चाहिए, इसको डिलीट कर लेते हैं, ठीक है जी। सो अब अपनी जो पीछे इमेज है उसको हाइड करके देखते हैं और लेट्स सी कि what are the results. So ये हमारे पास कुछ रिजल्ट्स हैं। इसको अगर हम लोग कलर्स असाइन करना चाहें तो we can assign the colours. अपनी इस इमेज को थोड़ा सा साइड पे लेके आते हैं। तो मैंने इस पाथ को सेलेक्ट किया, इसके बाद मैं क्लिक कर रहा हूँ आई ड्रॉपर के ऊपर और इस पे आके ड्रॉप कर देते हैं। ये इसके हेयर्स को कलर असाइन हो गया। सेम कलर हमें चाहिए इसकी जो फर्स्ट लेग है उसके अंदर, तो इसी पे टैप कर लेते हैं, ठीक है जी। आ, जो स्टूल है we need the same colour, हमें ब्लैक ही चाहिए तो ब्लैक इसके अंदर भी फिल कर लेते हैं, ठीक है। तो जो इसको नीचे वाला पार्ट है उसके अंदर भी इसको फिल कर लेते हैं। इसके अलावा हमें इसकी शर्ट में एक डिफरेंट कलर चाहिए, तो इसकी मैंने शर्ट को सेलेक्ट किया और उसके बाद आई ड्रॉपर की मदद से हम इसकी शर्ट पे आके टैप करते हैं, वो इसकी शर्ट को एक कलर असाइन हो गया। आ, इसके बाद जी हमें इस एनवेलप का कलर ब्लैक चाहिए, तो हम यहाँ पे दोबारा से टैप करते हैं, उसको हमने ब्लैक कर दिया, ठीक है। और यहाँ पे जो स्ट्रोक्स हैं इन स्ट्रोक्स को देख लेते हैं कि how to handle with these strokes. इसको भी हम लोग येलो कर देते हैं।
ठीक है, ब्रशेज़ में आते हैं और ब्रशेज़ में आके ये वाला स्ट्रोक सब पे अप्लाई कर देते हैं। ये वाला पार्ट हमसे मिस हो गया। ठीक है जी, so we are done with it. अगर आप लोग यहाँ पे नंबर्स लिखना चाहें आप लोग नंबर्स लिख सकते हैं। इसके अलावा कुछ इफ़ेक्ट्स हैं, आ, यहाँ पे जाकर अपनी चीज़ों को डिस्टॉर्ट कर सकते हैं। जैसा कि हमने आ, जब बिजनेस कार्ड डिज़ाइन कर रहे थे वहाँ पे डिस्टॉर्ट एंड ट्रांसफॉर्म में जाके हमने जिग जैग के ऑप्शन को यूज़ किया था। तो बिल्कुल ऐसे ही अगर आपको ये यहाँ पे जिग जैग लाइंस चाहिए लेकिन स्मूथ पैटर्न के अंदर आप लोग ब्रशेस से भी क्रिएट कर सकते हैं। इसके अलावा आप एक स्ट्रेट लाइन बना के उसके ऊपर यहाँ पे इफेक्ट्स भी अप्लाई कर सकते हैं। सो आपको ये सेम इफेक्ट मिलेगा। So this is how you can trace objects using brushes, using a pen tool. और उसके बाद how effective the shape builder is, इसकी इंपॉर्टेंस को आपको पता चल ही गया होगा। तो प्रैक्टिस के लिए आप लोग क्या कर सकते हैं जी, अपने गूगल क्रोम में जाएं और यहाँ से जाके राइट ड्रिबल, ठीक है, ड्रिबल में जाके जस्ट राइट वेक्टर, और आपके सामने कुछ इमेजेस आएंगी। जो इमेज हमने क्रिएट की वो इमेज मैंने यहाँ से ही कॉपी की थी just for the practice purpose. तो अगर आपको यहाँ पे जो इमेज अच्छी लगे और आप समझते हैं कि आप उसको ट्रेस कर सकते हैं अभी तक जो हमने टूल्स को लर्न किया है उनको यूज़ करते हुए, सो अपनी इमेज को कॉपी करें, उसको वहाँ पे जाके पेस्ट करें and start tracing the object. See you in the next lesson. Thank you so much.